Hello friends and welcome to my channel अपना इंशुरेंस वाला Hello friends आज इस वीडियो में आपको LIC का नया प्लान कॉम्बिनेशन के बारे में बताऊंगी जो आपको गारेंटिट रिटर्न देगा इससे पहले वीडियो में मैंने आपको पार्ट एकर की जो वीडियो अपलोड किया है उसमें सिर्फ ओवर्वी दिया गया है इस प्लान कॉम्बिनेशन का और इस वीडियो में आपको फुर डिटेल बताऊंगी और इसमें आपको गारेंटिट रिटर्न मिलेगा ठीक है तो आइए फ्रेंट्स चलिए इस प्लान के बारे में डिटेल में समझते हैं इस प्लान कॉम्बिनेशन में हमने तीन प्लान लिए हैं और जो ये तीनो प्लान है ये है धन रेखा टेबल नंबर 863 यहां पर हमने धन रेखा प्लान टेबल नंबर 863 के तीनो आपशण लिये गए हैं यानि पहला जो उसका आपशण है वो टम 20 और PPT 10 यर्ष है का मतलब है premium paying term मतलब आपको कितने साल तक premium जमा करना है और अगर PPT 10 साल है तो आपको भी जो premium जमा करना पड़ेगा जो installment जमा करने पड़ेगी वो भी 10 साल होगी इस प्लैन में आपको सिर्फ 20 साल ही पैसा जमा करना है जबकि आपको return 10 साल के बाद से लेकर 40 साल तक बार-बार हर interval में मिलता रहीगा मतलब की friends आप काम करने वाले golden ears में ही अपनी saving करके अपने बाकी की समय को tension free कर सकते हैं और अपनी life को enjoy कर सकते हैं और एक और खास बात है जैसे जैसे आप जीवन में आगे पढ़ते रहेंगे वैसे ही आपकी किष्ट भी कम होती जाएगे आपका premium कम होता जाएगा और आपके जो return है वो बढ़ते जाएगे चलिए example से समझते हैं यहाँ पर मैंने example के लिए 30 वर्ष की उम्र लिए इसमें पहले 10 वर्ष में आपको 340 रुपरे आपको सिर्फ 85 रुपेज पर डे की सेविंग करनी है और अगर एवरेज निकाले तो आपको 20 साल तक हर दिन सिर्फ 237 रुपे जमा करने हैं यहाँ पर पहला प्लैन धन रेका टर्म 20 साल यानि PPT 10 साल लिया है जिसका एली प्रीमियम 54,000 रुपेज है जो आपको 10 साल में जमा करना है और दूसरा प्लैन जिसमें धन रेका में आपको टर्म लेना है 30 और PPT 15 लिया गया है जिसका एली प्रीमियम आपको 39,000 पड़ेगा जो आपको जमा करना होगा 15 साल तक और तीसरा प्लैन में लिया गया है PPT 20 यर्स तक और टर्म 40 यर्स तक और जिसका एली प्रीमियम बनता है 31,000 और आपको ये जमा करना होगा 20 साल तक तो चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं कि हमें कितना रिटन मिलेगा इस प्लैन में आपको दसवे साल के अंत में मिलेगा 50,000 रुपे 15 साल के अंत में मिलेगा 1,25,000 रुपे 20 साल के अंत में मिलेगा 9,50,000 रुपे 25 साल के अंत में मिलेगा 1,75,000 रुपे 30 साल के अंत में मिलेगा 12,50,000 रुपे 35 साल के अंत में मिलेगा 1,00,000 रुपे और 40 साल के अंत में मिलेगा 14,50,000 रुपे और यह एकदम fixed amount है इसकी guaranteed है इसमें कोई उपर नीचे amount नहीं होगा क्योंकि ये bonus पर depend नहीं करता है तो यहां पर एकदम fixed amount होता है जहां 9,50,000 रुपे आप अपने बच्चों की higher education के लिए यूज कर सकते हैं वहीं 12,50,000 रुपे आप उनकी marriage के लिए खर्च कर सकते हैं और last में जो आपको 14,50,000 का जो return मिलेगा वो आप अपने pension fund के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे एक आपका मंथली pension भी मिलती रहेगे एक important tip आपको देना चाहते हैं इस plan combination के return fixed और guaranteed है इसे ये plan combination आपको लेना चाहिए आपकर जितनी भी हम saving करते हैं उसमें fixed return 9 के बराबर मिलता है इससे ये plan combination आपके लिए बैतर option बन जाता है इस तरीकी के video के लिए आप हमारे channel को subscribe कर सकते हैं और हमारे telegram channel से भी join हो सकते हैं इस video को last तक देखने के लिए आपका धन्यवाद